Hello friends, my name is Abdul Karim. आज हम एक C plus plus का प्रोग्राम देखेंगे जिसमें हम देखेंगे कि यूज़र एक String इंटर कर रहा है और उस String में करेक्टर कितने हैं, उस String में वर्ड कितने हैं, राइट, उस String में small alphabet कितने हैं, उस String में capital alphabet कितने हैं, राइट, और उस String में vowels कितने हैं, उस String में consonant कितने हैं, उस String में symbols कितनी हैं, राइट। अभी कोई यूज़र कोई भी String इंटर कर रहा है, सपोज आप करें कि मसलन मैं कहता हूं कि I am student, right, और आगे मैं कुछ symbols लगा देता हूं, I am student, okay, I am student, और आगे मैंने ये कुछ symbols लगा दी, राइट। जब मैं ऐसी कोई भी String दूंगा तो मेरा प्रोग्राम क्या करेगा कि मुझे बताएगा कि इसमें symbols कितनी है। मसलन मैं कोई और भी सिंबल इंटर कर देता हूँ, सपोज ये एक सिंबल है, राइट, इसमें vowels कितने हैं इस String में, राइट, ये टोटल वर्ड कितने हैं, ये करेक्टर टोटल कितने हैं, capital alphabet कितने हैं, small alphabet कितने हैं, तो ये सबको काउंट करेगा हमारा प्रोग्राम, राइट। हम इस प्रोग्राम को देखते हैं कि इसकी कोडिंग किस हिसाब से होगी। आइए इसकी कोडिंग हम देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम कुछ वेरिएबल्स लेते हैं। मैं एक इंटीजर वेरिएबल लेता हूँ वावेल के लिए, वावेल के लिए एक इंटीजर वेरिएबल लेता हूँ जिसको मैं असाइन कर देता हूँ जीरो, क्योंकि जब हम काउंट की वैल्यू बढ़ाएंगे तो फिर इसकी वैल्यू बढ़ेगी। इनिशियल वावेल की वैल्यू जीरो होगी, राइट। एक मैं वेरिएबल ले लेता हूँ consonant के लिए, C O N N S लिख देता हूँ, इसको भी जीरो असाइन कर देता हूँ। एक वेरिएबल मैं वर्ड के लिए ले लेता हूँ, इसको मैं वन असाइन कर देता हूँ। मैं आपको बताऊंगा कि मैं इसको वन क्यों असाइन कर रहा हूँ, राइट। फिर एक इंटीजर वेरिएबल मैं ले लेता हूँ small alpha, right, small alphabet के लिए एक इंटीजर जिसको मैंने जीरो असाइन कर दिया। फिर एक integer capital alphabet, capital A L P, right, is equal to zero, ठीक है। वावेल भी हो गए, consonant भी हो गए, word, small alphabet, capital alphabet, और मैं आ, एक इंटीजर वेरिएबल सिंबल के लिए भी ले लेता हूँ, integer S Y M B O L equal to zero, right. ये आ, सारी चीज़ें मैंने ले ली और एक वेरिएबल और भी जो काउंट करेगा कि हमारे करेक्टर कितने हैं, काउंट करेक्टर के लिए एक वेरिएबल ले लिया, इसको भी मैंने जीरो साइन कर दिया, राइट। अब हम इसका प्रोग्राम बनाते हैं कि किस हिसाब से इसका प्रोग्राम बनेगा। एक हमें करेक्टर वेरिएबल चाहिए, सपोज मैं कह देता हूँ एच, राइट, एक करेक्टर वेरिएबल चाहिए। क्यों चाहिए मैं अभी आपको बताता हूँ। हमें एक वाइल लूप की जरूरत है।
While, right, while loop. While loop में क्या होगा कि हम कोई String इंटर करेंगे, यानी कोई भी हमने करेक्टर इंटर किया जिसको हम गेट सी एच ई के थ्रू रीड कर रहे हैं। गेट सी एच ई का क्या मतलब होता है कि एक करेक्टर कम से कम हम इंटर कर सकते हैं, राइट। जब हम एक करेक्टर इंटर करेंगे तो वो एच में आके स्टोर हो जाएगा, राइट। एच में आके स्टोर होगा तो फिर हम एच से उस जो जो करेक्टर है उसको कंपेयर करेंगे कि वेदर ये वर्ड है, String है या क्या है, राइट। जब तक get C H E does not equal to हम कर देते हैं बैक स्लैश are, जब तक बैक स्लैश are के बराबर हमारा करेक्टर ना हो जाए तब तक ये लूप चलता रहे, राइट। मैं ये लूप की बॉडी लगा देता हूँ। जब तक गेट सी एच ई यानी जब हम करेक्टर रीड कर रहे हैं उसकी वैल्यू बैक स्लैश are के बराबर यानी इंटर के बराबर ना हो जाए तब तक हमारा लूप चलता रहे। तो इनिशियली मैं एक चीज कर देता हूं कि count C H A R plus plus, right. क्या होगा कि जैसे ही मैं कोई करेक्टर इंटर करूंगा तो काउंट की वैल्यू इंक्रीज होगी, यानी काउंट की वैल्यू, काउंट करेक्टर की वैल्यू जीरो है तो वो इंक्रीज होगी, वन हो जाएगी। जैसे ही मैं दूसरा इंटर करूंगा टू हो जाएगी। तो ये हमारे करेक्टर काउंट करने के लिए ये एग्जीक्यूट होगा। उसके बाद एक दूसरी कंडीशन हम लगाते हैं कि if h h greater than equal to a, right, अगर हम करेक्टर इंटर कर रहे हैं वो ग्रेटर है ए से या इक्वल है तो क्या करे कि अपनी बॉडी में आ जाए। अपनी बॉडी में आके क्या करे वो कि स्मॉल अल्फा को प्लस प्लस कर दे। क्यों कि जैसे ही कोई हमने करेक्टर इंटर किया अगर वो ग्रेटर देन स्मॉल ए है, राइट, या इक्वल टू स्मॉल ए है तो डेफिनेटली वो small alphabet है, तो small alphabet plus plus हो जाएगा। और उसके साथ साथ ही इसके अंदर एक और कंडीशन लगेगी कि इफ अगर उनमें से कोई चीज वाविल आ रही है यानी ए ई आई ओ यू आ रहा है, तो अगर वो आ रहा है तो किसकी वैल्यू इंक्रीज करे, वाविल की वैल्यू इंक्रीज करे। तो उसके लिए कंडीशन क्या लगेगी कि इफ अगर h की वैल्यू इक्वल इक्वल हो जाती है a के, या h की वैल्यू इक्वल इक्वल हो जाती है e के, या h की वैल्यू इक्वल इक्वल हो जाती है किसके, ए ई आई के, राइट, या h की वैल्यू इक्वल इक्वल हो जाती है ओ के, राइट, या एच की वैल्यू इक्वल इक्वल हो जाती है किसके, यू के, तो क्या करे इसके अंदर, इसके अंदर करे small alpha sorry vowel plus plus, right. अगर ये अगर हम जो करेक्टर इंटर कर रहे हैं उसकी वैल्यू ए के बराबर है या ए से इंक्रीज है, ठीक है, तो वो स्मॉल अल्फा को प्लस प्लस कर देगा। लेकिन अगर वो ए के बराबर है, ई के बराबर है, तो ए ई आई ओ यू के बराबर है तो वो वावेल को भी प्लस प्लस कर देगा। लेकिन अगर वो ए ई आई ओ यू के बराबर नहीं है तो हम एल्स में एक कंडीशन लगा देते हैं कि एल्स क्या करे कि ये consonant को प्लस प्लस करे, राइट। अब consonant प्लस प्लस होगा तो क्या होगा कि अगर आ, उस करेक्टर की value A E I O U के बराबर नहीं होती तो वो consonant को प्लस प्लस कर देगा, अदरवाइज वो वावेल को प्लस प्लस कर देगा, राइट। आगे हम इसकी कोडिंग देखते हैं कि अगर सेकंड कंडीशन क्या है कि एल्स if अगर जो हम करेक्टर इंटर कर रहे हैं उसकी value h greater than equal to capital A, अगर उसकी वैल्यू कैपिटल ए के बराबर हो जाती है या कैपिटल ए से बड़ी हो जाती है तो क्या हो, ठीक है, तो क्या हो कि हम जो भी ये कोड है मेरा ये वाला, राइट, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से लेकर और यहाँ से कॉपी होगा ये कोड पूरा, इसको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, मैं कॉपी करता हूँ इसको, कॉपी, then यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ, पेस्ट, राइट, ये कोड मेरा पेस्ट हो गया। तो यहाँ पे अगर हम जो करेक्टर इंटर कर रहे हैं वो ग्रेटर देन या इक्वल टू ए है तो वो क्या करेगा, कैपिटल को, capital alphabet को प्लस प्लस कर देगा, राइट। हमें यहाँ पे दूसरी कंडीशन क्या देनी पड़ेगी कि अगर कैपिटल ए है, अगर कैपिटल ई है, अगर कैपिटल I है, अगर कैपिटल ओ है, अगर कैपिटल you है, राइट, ये कंडीशंस हमें लगानी पड़ेगी। यहाँ पे भी यू होगा, राइट। तो अगर कैपिटल अल्फ़ाबेट होगा तो उसके लिए भी सेम कंडीशन चेक होगी कि अगर कैपिटल अल्फ़ाबेट होगा तो फिर भी वावेल की वैल्यू भी इंक्रीज होगी और consonant की वैल्यू भी इंक्रीज होगी। उसके बाद कौन सी चीज़ आ जाती है, तीन चीज़ें कंप्लीट हो गई। फिर हमारी वर्ड काउंट है, ठीक है, उसके बाद सिंबल काउंट है, राइट, और कौन सी चीज़ है, वर्ड और सिंबल काउंट है। हम दूसरी कंडीशन लगाते हैं कि अगर else if if h equal equal to space, अगर स्पेस के इक्वल h हो जाता है, यानी जो करेक्टर हम इंटर कर रहे हैं, तो क्या करें कि वर्ड प्लस प्लस, वर्ड को क्या कर दे, प्लस प्लस कर दे। अभी वर्ड की वैल्यू क्या है, वन है, राइट। वर्ड की वैल्यू प्लस प्लस क्यों करें, क्योंकि फर्स्ट टाइम हम String इंटर करेंगे तो इसका मतलब है एक वर्ड हमारे पास है ही है। जैसे ही हम स्पेस को प्रेस करेंगे तो इसका मतलब है कि हम दूसरा वर्ड इंटर करने जा रहे हैं। तो इस वजह से हमने वर्ड की वैल्यू क्या ली, वर्ड की वैल्यू हमने वन ली, राइट। अब हम देखते हैं कि लास्ट में हम ने जो symbols काउंट करनी है उसको हम सिर्फ सिंगल एल्स लगा देते हैं। एल्स क्या करें कि सिंबल प्लस प्लस कर दे, राइट। अब देखते हैं हम एक सिंबल के लिए हो गया, वर्ड के लिए हो गया, वॉवेल के लिए हो गया, consonant के लिए हो गया, कैपिटल के लिए भी हो गया, स्मॉल के लिए भी हो गया और कैरेक्टर के लिए भी हो गया, राइट। ये हमारा एक पूरा प्रोग्राम हो गया। हम इसको सी आउट करवाने के लिए वन बाय वन सभी कंडीशंस देते हैं, सी आउट बैक स्लैश एन, ताकि थोड़ा हमारा प्रोग्राम सही नजर आए, राइट। सबसे पहले करेक्टर काउंट, राइट, उसके बाद दूसरी दूसरी चीज को देखने के लिए सी आउट बैक स्लैश एन हम इसमें कर देते हैं small alpha, small alphabet, right. फिर हम तीसरी चीज़ को देखने के लिए कर देते हैं back slash n capital alphabet alphabet, right. फिर हम vowels को देखने के लिए कर देते हैं वावेल, राइट। फिर हम C out backslash n consonant को देखने के लिए सी ओ एन एस को सी आउट करवा देते हैं, राइट। फिर लास्ट में हम वर्ड को देखने के लिए वर्ड को सी आउट करवा देते हैं, राइट। यहाँ पे मैं बैक स्लैश एन लगा देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे मैं लिख देता हूँ करेक्टर्स are, right. फिर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि small alphabet, शॉर्टकट लिख देता हूँ। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ capital alphabet, राइट। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ vowels are, right. यहाँ पे मैं लिख देता हूँ consonants are, right. Okay okay यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वर्ड्स are. और एक चीज़ हमने symbols को सी आउट नहीं करवाया, C out backslash n symbols are equal to S Y M B O L symbols, right. हम एक दफ़ा कोड को चेक कर लेते हैं कि कहीं कोई हमने मिस्टेक तो नहीं कर दी। If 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 vowels else count vowels, और यहाँ पे एक if condition close होगी, else if, ठीक है, एल्स if okay close है, else if else if symbols, right. आइए हम प्रोग्राम को कंपाइल करके देख।
क्या हो रहा है? Okay, we are going to run it, देखते हैं। ओ, एक एरर है, कैरेक्टर काउंट is undefined. देखते हैं, सॉरी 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 सॉरी, हमने ऊपर काउंट कैरेक्टर लिया है, यहाँ पे हम कैरेक्टर काउंट को सी आउट करवा रहे हैं, राइट। यहाँ पे मैं कर देता हूँ काउंट कैरेक्टर, राइट। अब इसको रन करते हैं। Yes, program is run successfully. Okay, हम कोई String देते हैं, जैसे Abdul Karim, राइट। यहाँ पे देखें मैंने ए को कैपिटल लिया है और के को भी कैपिटल लिया है। उसके बाद मैं लिख देता हूँ अराई, राइट। और यहाँ पे मैं कुछ सैम्पल्स भी दे देता हूँ, मल्टीप्लाई दो तीन, तीन सैम्पल्स मैंने दिए। अभी आप यहाँ पे काउंट कर लेंगे इसके अंदर कैपिटल कितने हैं, ठीक है, vowels कितने हैं, सैम्पल्स कितनी हैं, राइट। हम देखते हैं, इंटर करते हैं कि हमारा रिजल्ट सही आता है, राइट। देखिए हमारे करेक्टर ट्वेंटी हैं, small alphabet एट है, capital alphabet सेवन है, तो symbols थ्री हैं और consonant एट हैं। तो हमारा प्रोग्राम बिल्कुल राइट एग्जीक्यूट हो रहा है, राइट। अगर आपको ये प्रोग्राम अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस किस्म के और भी लॉजिकल Programs अपलोड होते रहेंगे। Thank you.